Hi guys, welcome back to my channel. My name is Shweta और कैसे आप सब, उम्मीद करते हो आप लोग बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे। सो गाइस, जो वीडियो है वो एक मेकअप लुक पे है। की कोशिश करिए आप लोगों के लिए कि आप लोग इस लुक को रिक्रिएट कर सकते। अगर आप लोगों को लुक अच्छा लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक।
हम अपना स्किन केयर रूटीन फॉलो करते हैं। स्किन केयर में मैं सबसे पहले अपना wow skin science vitamin C skin mist toner use कर रही हूँ। गाइज आप लोग टोनर का ज़रूर यूज़ करिए, इससे क्या होता है आपका पीएच, स्किन का जो पीएच लेवल होता है वो मेंटेन रहता है और आपके जो ओपन पोर्स की जो प्रॉब्लम होती है वो धीरे धीरे करके सॉर्ट आउट होती है। Then मैंने लिप्स को मॉइस्चराइज़ करने के लिए बेबी लिप्स, मेबलिन का बेबी लिप्स यूज़ करा है। और मेकअप से पहले हमें अपने लिप्स, अपने स्किन को मॉइस्चराइज़ बहुत अच्छे से करना चाहिए। उसके बाद मैं वाओ स्किन साइंस का oil free ubtan face serum use कर रही हूँ। No paraben, no silicone, anti tan, radiance boosting, rejuvenating, suit for all skin types. और आप लोग सीरम का भी यूज़ करिए गाइस, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो मेकअप होता है वो लॉन्ग लास्टिंग होता है और जो मेकअप के जो हार्मफुल इफेक्ट्स होते हैं वो आपके स्किन को के अंदर तक जाके आपकी स्किन को हार्म नहीं करेंगे। उसके बाद मैंने गुड वाइब्स का wine illuminating face cream use करा है। This is the one of the best face cream guys. अगर आप किसी अच्छे स्किन क्रीम में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो जस्ट गो फॉर it. ये बहुत अच्छी स्किन क्रीम है और सबसे अच्छी बात है ये आपके स्किन को ड्राई नहीं करती, फुल डे आपके स्किन को हाइड्रेट करती है और जो मार्क्स वगैरह जो होते हैं ना उसके ऊपर भी ये एक्चुअली में वर्क करती है, क्योंकि मैंने इसको पर्सनली पूरा अच्छे से यूज़ कर दिया है और ये मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं इसके जो नेक्स्ट टब है ना, दूसरा टब भी ज़रूर मंगवाऊंगी। Then मैंने मामाअर्थ का इंडियन सनस्क्रीन लोशन यूज़ करा है। इसमें SPF 50 है, PA PA+++ है। और आप लोग डेली सनस्क्रीन भी यूज़ करें अपने स्किन केयर रूटीन में। उससे क्या होता है कि UVA UVB जो धूप की जो भी हार्मफुल इफेक्ट्स होते हैं ना, हार्मफुल UV raise होते हैं, वो आपके स्किन को डैमेज नहीं करेंगे और आपकी स्किन जो है वो हेल्दी ग्लोइंग रहेगी। Then उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का फोटो फोकस प्राइमर। और मेकअप से पहले आप प्राइमर का यूज़ करें, उससे क्या होता है आपका मेकअप जो है वो लॉन्ग लास्टिंग होता है और जो भी पोर्स होते हैं वो थोड़े मिनिमाइज़ होते हैं, जिससे आपका मेकअप है लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट करता है और स्मूथ टेक्सचर आपके स्किन में को मिलता है। उसके बाद मैंने यूज़ करा था स्विस ब्यूटी का concealer sand sable I am in the shade 05। So concealer से क्या होता है कि आपके जो स्किन पे जो भी डार्क स्पॉट्स होते हैं वो हाइड हो जाते हैं और आपका मेकअप जो है वो लॉन्ग लास्टिंग होता है। उसके बाद मैंने एक ट्रिक यूज़ करी थी, क्योंकि मैं स्मोकी I look कर रही हूँ, उसके लिए मैंने ये टेप जो है डॉक्टर टेप, ये मैंने। तो अब हम अपने आई मेकअप की तरफ चलते हैं। आई मेकअप में मैंने यूज़ करी थी कलर्स क्वीन की स्मोकी पैलेट 32 आई शेडो की किट है। ये मैंने लोकल मार्केट से परचेज़ करी थी। इसमें मैंने लाइट ब्राउन शेड लेके अपने क्रीज़ को हल्का इनवर्ड एंड आउटवर्ड डायरेक्शन में मैं अपने क्रीज़ को सेट कर रही हूँ और हल्के हल्के प्रोडक्ट लेके मैं उसको सेट करूँगी। Then मैंने वही ब्राउन शेड से उसको थोड़ा सा डार्क कर रही हूँ। आप याद रखिएगा इसकी आप लोग अपना जो आई मेकअप है वो धीरे धीरे बिल्ड करें, एकदम सारा प्रोडक्ट मत लगाइएगा, जिससे आपका आई मेकअप जो है वो पूरा का पूरा स्पॉइल हो जाएगा। उसके बाद मैं अपना डार्क ब्राउन शेड लेके आउटर भी कॉर्नर पे प्लेस कर रही हूँ और उसको भी इनवर्ट एंड आउटवर्ड डायरेक्शन में ब्लेंड कर रही हूँ। और बहुत अच्छे से आप अपना मेकअप जो है, आई मेकअप जो है वो ब्लेंड करिए। जितने अच्छे से आप अपना आई मेकअप यूज़ करेंगे ना, उतने अच्छे से जो आपका आई मेकअप है वो फ्लॉलेसली आपका क्रिएट होएगा। Then उसके बाद मैंने ये ब्लैक कलर लिया है इसी पैलेट में से। पहले तो मैं उसको ब्रश के हेल्प से लगाने की कोशिश कर रही हूँ, तो ये ब्रश की हेल्प से लगा नहीं। Then मैंने वापस अपने फिंगर्स की हेल्प से अपने पूरे आईलिड को सेट कर लिया था वो इसी ब्लैक कलर से, और एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से मैं उसको हल्का सा बहुत अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी ताकि कोई भी हार्श एजेस ना रखे उसमें और हमारा जो आई मेकअप है वो बहुत इवनली फ्लॉलेस नज़र आए। और उसके बाद मैंने कॉर्नर वाला जो डार्क ब्राउन शेड है उसकी हेल्प से अपने पूरे आइज़ को सेट कर लिया था, क्रीज को सेट कर रही हूँ और आउटर we पे प्लेस करते हुए उसको इनवर्ट एंड आउटवर्ड डायरेक्शन में हम प्लेस कर रहे हैं। Then उसके बाद मैंने वही डार्क ब्राउन शेड लेकर नीचे अपने लोअर लैश लाइन को हल्का स्मोकी इफेक्ट दूंगी। और then मैंने यूज़ करा था मेबलिन का कोलोसल ब्लैक लाइनर, ये स्केच आईलाइनर है, इसके जो टिप है वो बहुत फाइन है और मैंने हल्का विंग निकालते हुए अपना लाइनर ड्रॉ करा था। Then मैंने मेबलिन का कोलोसल ब्लैक काजल अपने वाटर लाइन को, अपर वाटर लाइन और लोअर वाटर लाइन को दोनों को टाइट लाइन करा था और वापस उसी ब्राउन कलर के शेड के साथ उसको हल्का सा स्मोकी इफेक्ट देने के लिए उसको ब्लेंड कर दिया था। Then मैंने इस मेकअप की तरफ चलते तो सबसे पहले मैंने यूज़ करा था लैक्मे का इनविजिबल फिनिश फाउंडेशन SPF 8 और ये अफोर्डेबल रेंज में बहुत अच्छा फाउंडेशन है। इसकी कवरेज भी बहुत sheer to medium coverage है और बिल्डेबल कवरेज है। आप इसको बिल्ड भी कर सकते हो, दो कोट आराम से यूज़ हो जाएगी और कोई भी केकी पैचनेस नहीं आएगा और मेकअप तो ब्लैक बिल्कुल भी नहीं पड़ता गाइस। और टाइम टू टाइम आपका जो मेकअप है, जैसे जैसे टाइम बीतता है वैसे वैसे आपका मेकअप जो है वो फ्लॉलेस लगता है। और मैंने इसको ब्लेंड करने के लिए डैम ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ करा था। आप चाहे तो फाउंडेशन ब्रश भी यूज़ कर सकते हो, बट मेरे को ब्यूटी ब्लेंडर ज़्यादा अच्छा लगता है फाउंडेशन। उसके बाद हम कंसीलर यूज़ करेंगे। कंसीलर के लिए वही मैं अपना सेम स्विस ब्यूटी का लिक्विड कंसीलर यूज़ कर रही हूँ, I am in the shade 02 sand sable. और इनर कॉर्नर और आउटर कॉर्नर पर प्लेस करते हुए सारे हाईएस्ट पॉइंट्स पे मैं अपना कंसीलर यूज़ कर रही हूँ जहाँ जहाँ मुझे कंसीलर की ज़रूरत है। और ये हाईलाइटिंग कंसीलर है जिससे मतलब फेस को हाईलाइट करने के लिए। उसके बाद मैंने पैक का मिनी ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करा था अपने कंसीलर को ब्लेंड करने के लिए और बहुत अच्छे से इसको भी डैम्प करके आप यूज़ करिएगा ताकि बहुत अच्छे से आपका जो कंसीलर वो ब्लेंड हो जाए। सेट करने के लिए मैंने लैक्मे एब्सोल्यूट का क्रीम कॉम्पैक्ट यूज़ करा था और इसका मैंने फुल रिव्यू अपने चैनल पे डाल रखा है, तो आप लोग इसका रिव्यू देख सकते हो। और ये मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है। मेरा इसमें शेड है 02 मार्बल और इससे बहुत अच्छे से आपका सारा कंसीलर वगैरह, इवन आप ये विदाउट फाउंडेशन भी आप इसको कॉम्पैक्ट को यूज़ कर सकते हैं। इसलिए हमने यूज़ करी थी Colorbar की browful shaping and defining kit और ये भी आपका लाइट वेट है और बहुत अच्छा फुल कवरेज देता है। सबसे पहले तो स्पूली के हेल्प से हम अपने ब्राउज़ को शेप दे देंगे। उसके बाद हम प्रोडक्ट फिल करके और then उसके बाद वापस अपना स्पूली जो है वो वापस हम कोम आउट कर देंगे। और ये बहुत ही नेचुरल फिनिश देता है गाइस, क्योंकि इसमें लाइट शेड है और आपके जो आईब्रोज़ है ना बिल्कुल ही डिफाइन और बहुत अच्छी कवरेज देता है ये आपके आईब्रोज़ को। ये एक्सपेंसिव है बट गाइस ट्रस्ट में ये वर्थ है इसका। स्पूली की हेल्प से जो भी हमने आईब्रोज़ में प्रोडक्ट फिल करा था उसको कोम आउट कर दूँगी ताकि कोई भी हार्श एजेस उसमें नज़र ना आए। उसके बाद ब्लश के लिए मैंने मार्स की पैलेट यूज़ करी है, उसमें से लाइट पीची पिंक कलर लेके अपने एप्पल ऑफ the cheeks पे मैं उसको प्लेस करूँगी। और ये बहुत ही soft subtle blush palette है। I don't know guys कि पता नहीं ये ऑनलाइन मिलेगा या नहीं मिलेगा, बट मैंने ये लोकल मार्केट से परचेज़ करी थी। और हाइलाइटर के लिए मैंने इन कलर की ब्रिक किट ली थी, उसमें से मैंने लाइट शेड लेके अपने फेस के सारे हाईएस्ट फीचर्स को हाईलाइट करा था। Bridge of the nose, cupid's bow, chin use करा था। और मस्कारा में मैंने मेबलिन का था hyper curl waterproof mascara use करा था। ये मुझे बहुत ज़्यादा पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है। और सबसे अच्छी बात है इसके आप 2-3 कोट्स अप्लाई करेंगे ना तो आपको बिल्कुल फॉल्सेस का इफेक्ट नज़र आएगा। मैंने दो शेड यूज़ करे थे गाइज, एक पर्पल की लिपस्टिक और एक मेरी हाफ एंड हाफ की 24 hours super stay lip crayon है। दोनों ही लिप क्रेयॉन है। तो सबसे पहले मैंने half and half matte lip crayon use करा था, velvet soft long lasting ultra creamy, और इसका शेड 06 हॉट चॉकलेट। Then उसके टॉप पे मैंने यूज़ करा था अपने पर्पल के लिए play time soft matte lip crayon tug of war 8। और ये दोनों बहुत ही ब्यूटीफुल शेड है गाइज, आप लोग इसको ट्राई कर सकते हो। लॉन्ग लास्टिंग भी है और फुल्ली मैट प्रोडक्ट है। सो मैं हाफ एंड हाफ का तो नहीं, बट पर्पल का मैं लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, तो आप लोग जाकर उसको चेक कर सकते हैं। और सेटिंग स्प्रे के लिए मैंने अपना वेट एंड वाइल्ड का photo focus setting spray use करा था, उसको मैंने अपने डैम ब्यूटी ब्लेंडर पे लेकर अपने फेस पे डैम कर लिया था। अब डायरेक्ट यूज़ करने से बचिए गाइस। कंप्लीट हो गया, अब मैं आपको फुल्ली रेडी होके फिर आप लोगों से मिलती हूँ। डन, मेरी ज्वेलरी, मेरे ड्रेस सब डन हो गई। आप लोग मुझे बताइएगा ज़रूर कि मैं कैसी लग रही हूँ, मेरा मेकअप कैसा लग रहा है। और here is my final look.
Guys आज के लिए बस इतना ही। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को like, share and subscribe to my channel. और आप लोग मुझे प्लीज़ गाइज़ मेरे फेसबुक पेज और मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पे मेरे को फॉलो करिए फॉर मोर। आज के लिए इतना ही। सो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर और वेयर मास्क।